नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
शनिवार 4 मार्च 2023, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार उनासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत 1944, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास सावान 11, अयन उत्तरायण, ऋतु बसंत, मास फाल्गुन।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि द्वादशी भद्रा संज्ञक तिथि पूर्वाहन ग्यारह चवालीस तक, तदंतर त्रयोदशी जया संज्ञक तिथि है। द्वादशी तिथि में चर्व स्थिर कार्य, विवाह, जनेऊ तथा अन्य मांगलिक कार्य करने योग्य है, पर तेल लगाना व यात्रा नहीं करना चाहिए।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र पुष्य क्षिप्र व उधवमुख संज्ञक नक्षत्र शाम छह इकतालीस तक, तदंतर अश्लेषा तीक्ष्ण व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। अश्लेषा गंडांत मूल संज्ञक नक्षत्र भी है। पुष्य नक्षत्र में सभी चर स्थिर कार्य, शांति, पुष्टता, घरेलू उत्सव, विपणी व्यापारारंभ तथा घर संबंधी सभी कार्य शुभ कहे गए हैं।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग शोभन नामक नैसर्गिक शुभ योग शाम सात छत्तीस तक, तदंतर अतिगण नामक नैसर्गिक अशुभ योग है। अतिगण नामक योग की प्रथम छह घटी शुभ कार्यों में तयाजय है। विशिष्ट योग रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग शाम छह इकतालीस से अंतरात छह पच्चीस तक है। करण बालव नामकरण पूर्वाहन ग्यारह चवालीस तक, तदुपरांत कौलव व तैतलादि करण क्रमशः है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज शनि प्रदोष व्रत, गोविंद द्वादशी, मेला श्याम बाबा खाटू समाप्त राजस्थान में तथा गंडमूल प्रारंभ शाम छह इकतालीस से।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि कर्क राशि में। ग्रह राशि नक्षत्र परिवर्तन सूर्य पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में अंत रात छह पच्चीस पर। दिशाशूल शनिवार को पूर्व दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज उत्तर दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद रहेगी। राहु काल मध्यमान से प्रातः नौ बजे से प्रातः साढ़े दस बजे तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपर्युक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज पुष्य नक्षत्र में गृहारंभ, वधु प्रवेश, गृह प्रवेश, जलाशय रामसर प्रतिष्ठा व विपणी व्यापार आरंभ के शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः आठ उन्नीस से प्रातः नौ पैंतालीस तक शुभ तथा दोपहर बारह उनतालीस से शाम चार अट्ठावन तक क्रमशः चर लाभ व अमृत के श्रेष्ठ चौघड़िए हैं एवं दोपहर बारह पंद्रह से दोपहर एक बजकर दो मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम हो, डा, डी, डू आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि कर्क है। कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है। इनका जन्म रजतपात से है। सामान्यतः ये जातक रूपवान, बुद्धिमान, धनवान, धर्मात्मा, शांत स्वभाव, ईश्वर व गुरु भक्त, सत्य प्रेमी, कोमल हृदय, वाकपट्टू, सम्मानशील, कार्यकुशल और कुटुंब सुख युक्त होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 28 वर्ष की आयु तक हो जाता है। कर्क राशि वाले जातकों को आवश्यकता अनुसार अर्थ लाभ होगा, मान सम्मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन यह भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।